Welcome to INEXT exam. आज है 19 अक्टूबर 2022 और 19 अक्टूबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा। तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में बीसीसीआई के 36वें अध्यक्ष के रूप में कैसे चुना गया? तो अभी बीसीसीआई के 36वें अध्यक्ष के रूप में पूर्व क्रिकेटर रोजर बिन्नी को चुना गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं रोजर बिन्नी, ये अभी 67 साल के हैं, 67 ईयर के हैं और ये कर्नाटक राज्य क्रिकेट संघ के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। तो अब ये बीसीसीआई के 36वें अध्यक्ष चुने गए हैं। अभी तक बीसीसीआई के अध्यक्ष कौन थे? सौरव गांगुली। और सेक्रेटरी कौन थे? जय शाह। लेकिन अब बीसीसीआई के अध्यक्ष बदल गए हैं, नए अध्यक्ष बन गए हैं रोजर बिन्नी, लेकिन सेक्रेटरी जय शाह ही हैं। ये दूसरी बार फिर से बीसीसीआई के सेक्रेटरी बनेंगे अमित शाह के बेटे जय शाह। अब बीसीसीआई यानी कि board of control for cricket in India, इसकी स्थापना कब हुई? 1928 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में वानखेड़े स्टेडियम में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे अध्यक्ष ये बन गए हैं रोजर बिन्नी, सेक्रेटरी बनेंगे जय शाह। अच्छा, अभी किशोर कुमार पुलदासु को एसबीआई जनरल इंश्योरेंस के एमडी एंड सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया। अश्विनी कुमार को दिल्ली सरकार से गृह सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। विनायक गोडसे को भारतीय डेटा सुरक्षा परिषद के नए सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के निदेशक मृणालिनी श्रीवास्तव बनी है। देश के अगले चीफ जस्टिस के रूप में डी वाई चंद्रचूड़ को नामित किया गया है और ए एन गोपाल कृष्णन ने सेबी के पूर्णकालिक सदस्य के रूप में कार्यभार संभाला है। ये अभी रीसेंट अपॉइंटमेंट है, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी कहाँ इंडियन अर्बन हाउसिंग कॉन्क्लेव का उद्घाटन करेंगे? तो अभी गुजरात के राजकोट में प्रधानमंत्री मोदी तीन दिवसीय इंडियन अर्बन हाउसिंग कॉन्क्लेव का उद्घाटन करेंगे। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। इसका आयोजन आवास एवं शहरी मामलों के मंत्रालय द्वारा किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा राज्य कृषि और संबद्ध ग्रॉस वैल्यू आउटपुट में शीर्ष प्रदर्शनकर्ता के रूप में उभरा है? तो अभी आंध्र प्रदेश कृषि और संबद्ध ग्रॉस वैल्यू आउटपुट में शीर्ष प्रदर्शनकर्ता के रूप में उभरा। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है। अब आंध्र प्रदेश, तो ये है मैप पे आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश की कैपिटल क्या है? अमरावती। आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन है? जगन मोहन रेड्डी। और आंध्र प्रदेश के गवर्नर कौन है? विश्वभूषण हरिचंद्रन। अच्छा, अभी तीसरा विश्व कुचिपुड़ी नाट्योत्सव आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा में शुरू हुआ है। भारतीय नौसेना ने आंध्र प्रदेश में अपतटीय सुरक्षा अभ्यास प्रस्थान का आयोजन किया है। औद्योगिक निवेश आकर्षित करने वाले राज्यों की सूची में आंध्र प्रदेश टॉप पर रहा है। अच्छा, आंध्र प्रदेश में कोलेरू लेक है, पुलिकट लेक है, पापीकोंडा नेशनल पार्क है और श्री वेंकटेश्वर नेशनल पार्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने राष्ट्र को कितनी डिजिटल बैंकिंग इकाइयाँ समर्पित की हैं? तो अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 75 जिलों में 75 डिजिटल बैंकिंग इकाइयाँ समर्पित की। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। इन डिजिटल बैंकिंग यूनिट्स में बैंकिंग से रिलेटेड जो नॉर्मल काम होते हैं वो सब हो जाएँगे और 24 आवर हो सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में उल्फ क्रिस्टरसन किस देश के नए प्रधानमंत्री चुने गए हैं? तो उल्फ क्रिस्टरसन ये अभी स्वीडन के नए प्रधानमंत्री चुने गए। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं उल्फ क्रिस्टरसन, ये अब स्वीडन के नए प्रधानमंत्री चुने गए हैं। अब स्वीडन, तो ये है मैप में स्वीडन। स्वीडन की कैपिटल क्या है? स्टॉकहोम। स्वीडन की करेंसी क्या है? Swedish krona. और स्वीडन के अब नए प्रधानमंत्री तो यही चुने गए हैं, उल्फ क्रिस्टरसन। अच्छा, अभी अब्दुल लतीफ राशिद इराक के नए राष्ट्रपति चुने गए। कैप्टन इब्राहिम त्रोरे ये बुर्किना फासो के नए राष्ट्रपति चुने गए। चाड के प्रधानमंत्री अल्बर्ट पाइमी पाड़के ने इस्तीफा दिया। कैप्टन इब्राहिम त्रोहे, मैंने ये बताया, ये बुर्किना फासो के नए राष्ट्रपति चुने गए हैं। और जियोर्जिया मेलोनी इटली की पहली महिला प्रधानमंत्री बनेंगी। तो ये अभी नए प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पेटीएम पेमेंट बैंक ने किसे अंतरिम सीईओ के रूप में नियुक्त किया है? तो अभी दीपेंद्र सिंह राठौर को पेटीएम पेमेंट बैंक ने अपना अंतरिम सीईओ नियुक्त किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, ये अपॉइंटमेंट वाला फिर से क्वेश्चन है, तो सिबी जॉर्ज जापान में भारत के अगले राजदूत नियुक्त हुए।
एसबीआई जनरल इंश्योरेंस के एमडी एंड सीईओ के रूप में किशोर कुमार पोलुदासु को नियुक्त किया गया। यूएपीए ट्रिब्यूनल के पीठासीन अधिकारी दिनेश कुमार बने हैं। Bank of India mutual fund के सीईओ मोहित भाटिया बने। संजीव किशोर ने महानिदेशक आयुध के रूप में पदभार ग्रहण किया और भारत निर्वाचन आयोग ने पंकज त्रिपाठी को अपना नेशनल आइकन घोषित किया है। संदीप कुमार गुप्ता ने गेल के अध्यक्ष के रूप में पदभार संभाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की पांचवी सभा का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो अभी इंटरनेशनल सोलर अलायंस की पांचवी सभा का उद्घाटन नई दिल्ली में किया गया। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। इंटरनेशनल सोलर अलायंस, आपने कर्क रेखा का नाम तो सुना होगा, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश। मकर रेखा कितना है? साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश। इन दोनों के बीच जितने भी देश पड़ते हैं उन देशों पर सनलाइट सबसे ज्यादा पड़ती है। तो ऐसी सनलाइट को सोलर एनर्जी के रूप में यूज करने के लिए ये अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन बना। इसकी पांचवी सभा का उद्घाटन अभी नई दिल्ली में किया गया। अच्छा, इंटरनेशनल सोलर अलायंस इसका स्थापना कब हुई थी? 23 नवंबर 2015 को। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? गुरुग्राम में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे डायरेक्टर जनरल कौन है? अजय माथुर। कौन है? अजय माथुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बे मुरलीधरन ने कहा श्री चित्रा सम्मेलन 2022 का उद्घाटन किया है? अब पहले ये माइंड में क्लिक करना चाहिए कि बे मुरलीधरन ये कौन है? तो ये हमारे प्रेजेंट टाइम पे केंद्रीय विदेश राज्य मंत्री हैं। इन्होंने अभी दो दिवसीय श्री चित्रा सम्मेलन का उद्घाटन केरल में किया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब केरल, तो ये है मैप में केरल। केरल की कैपिटल क्या है? तिरुवनंतपुरम। केरल के चीफ मिनिस्टर कौन है? पिनरई विजयन। और केरल के गवर्नर कौन है? आरिफ मोहम्मद खान। और आरिफ मोहम्मद खान ने ही अभी केरल में वन स्कूल वन आईएएस योजना शुरू की थी। केरल की पुल्लमपारा पंचायत देश की पहली डिजिटल रूप से साक्षर पंचायत बनी है। एचडीएफसी बैंक ने कोझिकोड में केवल महिला कर्मचारियों द्वारा संचालित ब्रांच खोली है। केरल सरकार जीएसटी चोरी को रोकने के लिए मोबाइल ऐप लॉन्च करेगी। केरल ने आंगनवाड़ी के बच्चों के लिए अंडा और दूध योजना शुरू की है। ऑनलाइन सरकारी ई टैक्सी सेवा शुरू करने वाला पहला राज्य केरल बना है। अच्छा, केरल में अनाईमुड़ी सोलर नेशनल पार्क है, मत्तिकेट्टम सोलर नेशनल पार्क है, पंबड़म सोलर नेशनल पार्क है, साइलेंट वैली नेशनल पार्क है। अच्छा, केरल में शांत घाटी है और पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व में मछली के उत्पादन में कौन सा देश शीर्ष पर रहा है? पूरे दुनिया में मछली के उत्पादन में चाइना टॉप पर है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। चाइना फ़र्स्ट पे है, इंडोनेशिया सेकंड पे है और अपना देश भारत थर्ड पे है। तो पूरे दुनिया में चाइना मछली के उत्पादन में नंबर वन पे है। तो ये है मैप पे चाइना। चाइना की कैपिटल क्या है? बीजिंग। चाइना की करेंसी क्या है? रेनमिनबी। और चाइना के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? जी जिनपिंग। अभी चीन ने सफलतापूर्वक पहली सौर वेधशाला कुआफू वन को लॉन्च किया। चीन ने दो नए उपग्रह सियान 14 और सियान 15 लॉन्च किए। वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल की रिपोर्ट के अनुसार वैश्विक स्वर्ण पुनर्चक्रण में चाइना टॉप पर रहा और फुजियान नामक तीसरा विमान वाहक पोत चीन ने लॉन्च किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में टी ट्वेंटी विश्व कप में डेब्यू करने वाले सबसे युवा खिलाड़ी कौन बने हैं? तो यूएई के ऑलराउंडर हैं अयान खान। ये टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में डेब्यू करने वाले सबसे कम उम्र के खिलाड़ी बने हैं। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं यूएई के ऑलराउंडर अयान अफजल खान। इन्होंने अभी मात्र 16 साल की उम्र में ऑस्ट्रेलिया में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में डेब्यू किया है। अच्छा, ये खुद किस देश के हैं? यूएई के हैं और इन्होंने नीदरलैंड के खिलाफ अपना डेब्यू किया है। अच्छा, इनसे पहले पाकिस्तान के खिलाड़ी थे मोहम्मद आमिर, वो सबसे कम उम्र में टी ट्वेंटी में डेब्यू करने वाले खिलाड़ी थे। उन्होंने 2009 में मात्र 17 साल की उम्र में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में डेब्यू किया था और ये मात्र 16 साल में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में डेब्यू करने वाले खिलाड़ी बन गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के उपन्यासकार सेहान करुणातिलका के उपन्यास को 2022 का बुकर पुरस्कार मिला है? तो सेहान करुणातिलका ये श्रीलंका के उपन्यासकार हैं और इनका एक उपन्यास है the seven moons of Maali Almeida. इस उपन्यास की वजह से इनको 2022 का बुकर पुरस्कार मिला। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। ये हैं सेहान करुणातिलका। अब ये श्रीलंका के हैं तो ये है मैप में श्रीलंका। श्रीलंका की कैपिटल क्या है? कोलंबो और श्री जयवर्धनेपुरम कोट्टे। कोलंबो कॉमर्शियल कैपिटल है और श्री जयवर्धनेपुरम कोट्टे एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल है। श्रीलंका की करेंसी क्या है? श्रीलंकन रूपी। श्रीलंका के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? दिनेश गुणवर्धन। और श्रीलंका के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? रनिल विक्रमसिंघे। अच्छा, ये जो आपको मैप में श्रीलंका दिख रहा है, यहाँ से एक क्वेश्चन बनता है कि इंडिया और श्रीलंका के बीच में कौन सी खाड़ी है? तो इंडिया और श्रीलंका के बीच में है पाक की खाड़ी, पी ए एल के, पाक, पाक की खाड़ी है इंडिया और श्रीलंका के बीच में, और इसे शुद्ध हिंदी में पाक जल डमरू मंडल भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय में किसे सर्वश्रेष्ठ राज्य घोषित किया गया? तो अभी हरियाणा को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय में सर्वश्रेष्ठ राज्य घोषित किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है।
अब हरियाणा, तो ये है मैप में हरियाणा। हरियाणा की कैपिटल क्या है? चंडीगढ़। हरियाणा के चीफ मिनिस्टर कौन है? मनोहर लाल खट्टर। और हरियाणा के गवर्नर कौन है? बंडारू दत्तात्रेय। अभी पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स 2022 में हरियाणा टॉप पर रहा। दुनिया का सबसे बड़ा सफारी पार्क हरियाणा विकसित करेगा। प्रधानमंत्री मोदी ने फरीदाबाद में अमृता अस्पताल का उद्घाटन किया। हरियाणा ने chief minister equal education relief assistant and grant यानी कि चिराग योजना शुरू की। हरियाणा के मुख्यमंत्री ने पुलिस के लिए स्मार्ट ए वेट प्रणाली शुरू की और हरियाणा के मुख्यमंत्री ने सोनू फोगाट की पुस्तक अष्टांग योग का विमोचन किया। अच्छा, हरियाणा में खोल ही रेतान वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बेर शिकारगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नाहर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, चिलचिला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और खप्परवास वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में उर्वरकों पर एक ए पत्रिका इंडियन एज का शुभारंभ किसने किया है? तो प्रधानमंत्री मोदी ने अभी उर्वरकों पर ए पत्रिका इंडियन एज का शुभारंभ किया। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में गूगल ने किस राज्य सरकार के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो अभी गूगल ने असम राज्य सरकार के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। डिजिटल आधारित शिक्षण और विकास को बढ़ावा देने के लिए गूगल ने असम सरकार के साथ समझौता किया है। अब असम, तो ये है मैप में असम। असम की कैपिटल क्या है? दिसपुर। असम के चीफ मिनिस्टर कौन है? हिमंता बिस्वा शर्मा। और असम के गवर्नर कौन है? जगदीश मुखी। अभी गृह मंत्री अमित शाह ने असम में पुलिस अधीक्षकों के सम्मेलन का उद्घाटन किया। असम राज्य सरकार ने विद्यारथ स्कूल ऑन व्हील्स परियोजना शुरू की। पवन कुमार बोर ठाकुर असम के नए मुख्य सचिव नियुक्त हुए हैं और असम के चीफ मिनिस्टर ने 1000 मॉडल आंगनवाड़ी केंद्रों का शुभारंभ किया। दूसरा वार्षिक अंतर्राष्ट्रीय रेंजर पुरस्कार 2022 असम के ओरंग नेशनल पार्क को मिला है। अच्छा, नेशनल पार्क की बात है तो असम में कौन-कौन से नेशनल पार्क हैं? काजीरंगा, मानस, ओरंग, नामेरी, डिब्रू सैखोवा, रायमोना, देहिंग पटकई, ये असम के इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क हैं। अच्छा, असम के लोक नृत्य कौन-कौन से फेमस हैं? बिहू, बगरुम्बा, भोरताल और झूमर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी यूनाइटेड नेशन की रिपोर्ट के अनुसार सबसे ज्यादा गरीब किस देश में है? तो अभी यूनाइटेड नेशन ने रिपोर्ट जारी की है और इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग सबसे ज्यादा गरीब अपने देश भारत में है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। सबसे ज्यादा गरीब इंडिया में है, दूसरे नंबर पर नाइजीरिया है। अब ये रिपोर्ट है यूनाइटेड नेशन की। अभी इससे पहले ग्लोबल हंगर इंडेक्स जारी किया गया था। उस इंडेक्स में 121 देशों में इंडिया की रैंक 107वीं थी।
ये रैंकिंग देख के भी बहुत अजीब लगा था कि हमारे देश की कंडीशन ये है कि 107वीं रैंक है। तो बहुत सारी जगह पे, बहुत सारे न्यूज़पेपर में, बहुत सारी न्यूज़ में मैंने ये भी पढ़ा कि ये मैनिपुलेटेड इंडेक्स है। हो सकता है ये इंडेक्स मैनिपुलेटेड हो, लेकिन अब ये यूनाइटेड नेशन की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग दुनिया में सबसे ज़्यादा गरीब इंडिया में है। इसका एक कारण हो सकता है, मैं ये बोल रहा हूँ हो सकता है, मैं कंफर्म नहीं हूँ कि वो कारण है ही। आपको पता है जब कोरोना शुरू हुआ था तो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना शुरू हुई थी। वो योजना उस टाइम के लिए सबसे अच्छी योजना थी, बहुत अच्छी योजना थी। क्यों अच्छी थी? क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं हमारे देश में जो डेली बेसिस पे काम करते हैं, उनका काम एकदम से बंद हो गया था। उनको जहाँ शहर में वो रहते थे, जिस शहर में जॉब करते थे, डेली बेसिस पे काम करते थे, वो शहर भी छोड़ना पड़ा था और अचानक उनको अपने गांव वापस आना पड़ा था, तो उनके पास खाने के लिए नहीं था। तब गवर्नमेंट ने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना शुरू की थी, उसके तहत उनको राशन दिया जाता था। आज की डेट में गवर्नमेंट का ऑफिशियल डाटा है कि 80 करोड़ लोगों को प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना का लाभ दिया जा रहा है। अब आप सोच के देखो, ये गवर्नमेंट का ऑफिशियल डाटा है, गवर्नमेंट ऑफिशियली कह रही है कि हमारे देश में 80 करोड़ लोग ऐसे हैं जिनके पास खाने के लिए नहीं है, उनको गवर्नमेंट मुफ्त में खाने के लिए दे रही है। आप सोचो, जब गवर्नमेंट ऑफिशियली डाटा ये दे रही है, देश की आबादी I think 150 crore हो गई होगी, उसमें से 80 करोड़ लोगों के पास खाने के लिए नहीं है। जब गवर्नमेंट का ऑफिशियल डाटा ये है तो इस तरह की रैंकिंग में इंडिया का नीचे जाना ऑब्वियस है। और ये भी हो सकता है कि रैंकिंग मैनिपुलेटेड हो, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग मुझे ऐसा लगता है इस तरह के डाटा की वजह से इंडिया की रैंकिंग नीचे जा रही है। और अब यूनाइटेड नेशन की रिपोर्ट के अनुसार इंडिया में सबसे ज्यादा गरीब है। क्या आपको भी लगता है कि इस तरह के डाटा की वजह से इंडिया की रैंकिंग नीचे है या कोई और रीजन है? अगर आपको लगता है, जो भी कुछ लगता है, एक बार आप कमेंट बॉक्स में लिख के दिखाओ, मैं आज सारे कमेंट्स पढ़ूंगा। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में तीसरा विश्व कुचिपुड़ी नाट्योत्सव कहां शुरू हुआ है? तो अभी विजयवाड़ा में तीसरा विश्व कुचिपुड़ी नाट्योत्सव शुरू हुआ, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में 2022 महिला एशिया कप टी ट्वेंटी खिताब किस देश ने जीता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh RC, I N D R E S H R C. Instagram पर Indresh आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस हज़ार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.